स्वागत है स्टूडेंट हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं क्लास इलेवेंथ का क्विज अभ्यास फिजिक्स विषय का, जो कि सप्ताह इकतीस का है और 5 फरवरी 2022 को डाला गया है। शुरू करते हैं पहला प्रश्न, दी गई भौतिक राशियों में से कौन सी राशि सदिश है? तो यहाँ हम देखते हैं ऑप्शन नंबर तीन, विस्थापन सदिश राशि है। किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य विस्थापन सदिश का परिमाण होता है। तो परिमाण यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन, गतिमान वस्तु की पथ लंबाई से कम या बराबर। प्रश्न नंबर तीन है, दिए गए कथनों में से कौन सा सत्य है? ऑप्शन नंबर दो, जब एक सदिश राशि का गुणा अदिश राशि से करते हैं तो एक सदिश राशि प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर चार, दो या तीन विमाओं में गतिशील किसी वस्तु का वेग और त्वरण होता है। ऑप्शन नंबर दो यहाँ सही उत्तर है। वेग और त्वरण सदिशों के बीच जीरो डिग्री से लेकर 180 डिग्री के बीच कोई भी कोण हो सकता है। अगला प्रश्न है, जहाँ कुछ चित्र से दिए हुए हैं, इनको देखना है। एक घोड़ा एक खंबे के ऊपर से चार मीटर की छलांग मारता है, जिसके विस्थापन सदिश को चित्र में दिखाया गया है। घोड़े के विस्थापन के ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज घटकों को कौन सा आरेख दिखाता है? तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर सही उत्तर होगा। चित्र में ये ऑप्शन नंबर चार है, ये सही है। अगला प्रश्न है, एक ग्राफ दिया हुआ है। नेहा चार मीटर पूर्व की ओर तथा पाँच मीटर उत्तर की ओर दौड़ती है, उसके कुल विस्थापन का परिमाण कितना है? यहाँ ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर है, अंडर रूट इकतालीस मीटर। अगला प्रश्न है, एक चींटी दो मीटर दाहिनी तरफ चलने के बाद एक मीटर दीवार के ऊपर चढ़ती है। चींटी अपनी प्राकृतिक स्थिति की तुलना में जमीन से कितने डिग्री ऊपर है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर दो, छब्बीस पॉइंट छह डिग्री। अगला प्रश्न है, एक दिन, किसी एक दिन वर्षा 25 मीटर पर सेकंड की चाल से ऊर्ध्वाधर ऊपर से नीचे की ओर हो रही है। कुछ देर बाद हवा 10 मीटर पर सेकंड की चाल से पूर्व से पश्चिम की ओर चलने लगती है। बस स्टॉप पर खड़ी लीना को अपनी छतरी कितने डिग्री पर रखनी चाहिए? तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ सही उत्तर है, 22 डिग्री। क्षैतिज से ऊपर की ओर 30 डिग्री का कोण बनाते हुए एक बॉल 20 मीटर पर सेकंड की चाल से फेंकी जाती है। बॉल की अधिकतम ऊंचाई क्या होगी? ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर है, पाँच मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति एक 350 मीटर ऊंची एक चट्टान के कोने में खड़ा है। वह एक पत्थर को क्षैतिज दिशा में 10 मीटर पर सेकंड की आरंभिक चाल से फेंकता है। वायु प्रतिरोध को नगण्य मानते हुए पत्थर को जमीन तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? तो यहाँ ऑप्शन नंबर दो, आठ पॉइंट चार पाँच सेकंड सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, दो पिंड ए बी जिनके आरंभिक संवेग क्रमशः पी ए और पी बी हैं, टकराते हैं और पृथक हो जाते हैं। टकराने के बाद उनका अंतिम वेग पी वन ए और पी वन बी संवेग संरक्षण के नियम के अनुसार इनमें से कौन सा विकल्प सही है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बंदूक से एक गोली छोटी छोड़ी जाती है, बंदूक द्वारा गोली पर लगने वाला एफ तथा गोली द्वारा बंदूक पर लगने वाला बल माइनस एफ हो तो गोली और बंदूक का डेल्टा टी समय अंतराल के बाद संवेग परिवर्तन एफ डेल्टा टी तथा एफ डेल्टा टी होगा, माइनस एफ डेल्टा टी होगा। यदि छोड़ने के बाद गोली का संवेग पी ए और बंदूक का प्रतिक्षेप संवेग पी बी हो तो इनमें से कौन सा विकल्प सही है? तो यहाँ दूसरा विकल्प सही होगा। इस तरह से आपका क्विज अभ्यास कंप्लीट होता है। आगे के क्विज अभ्यास देखने के लिए, अन्य वीडियोस देखने के लिए बच्चों जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।